नमस्कार, मैं doctor Ranjana Becon, senior obstetrician gynaecologist, Manipal hospital Ghaziabad. एक बार फिर आपके सामने उपस्थित हूँ एक नया टॉपिक लेकर, यूरिनरी इन्फेक्शंस, जो कि महिलाओं में बहुत पाए जाते हैं। तो इस छोटे से टॉपिक के बारे में छोटी चर्चा। यूरिन इन्फेक्शन क्या होते हैं? अगर हम मेडिकली बात करें तो urinary tract infection दो तरह से होते हैं, lower urinary tract infection and upper urinary tract infection. तो मोस्ट कॉमन जो होते हैं वो लोअर urinary tract infection है। तो आज हम जो UTI की बात करेंगे वो हम लोअर की बात करेंगे, जिसमें इन्फेक्शन bladder में होता है और urethra की तरफ तक जा सकता है। लेकिन इससे ऊपर होने वाले इन्फेक्शंस जो होते हैं वो हमारे अपर में चले जाते हैं। जैसे किडनी में इन्फेक्शन हो तो वो पाइलोनेफ्राइटिस कहलाता है और अपर urinary tract infection में आता है। Urinary tract infection जो मोस्ट कॉमनली होते हैं महिलाओं में ज़्यादा होते हैं, और किस तरह पेश होते हैं ये थोड़ी सी बातें मैं आपको बता देती हूँ। अगर आपको लोअर urinary tract infection है तो आपको महसूस होगा बर्निंग मिक्चुरेशन, यानी कि यूरिन करने में जलन महसूस होगी या यूरिन पास करते वक्त बहुत पेन होगा। इन दो बातों के अलावा तीसरी चीज़ ये कि आपको बार बार यूरिन आएगा चाहे आपका bladder एम्प्टी हो। ये तीन चीज़ें हमें बताती हैं कि आपको लोअर urinary tract infection है। बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन होने की स्थिति में कभी-कभी आपको बुखार और ठंड दे के बुखार आ सकता है। लोअर एब्डोमेन में पेन या लोअर बैक में भी पेन हो सकता है। ये हो गए सारे साइंस एंड सिम्टम्स जो urinary tract infection में आपको मिलेंगे। आखिर urinary tract infection होता क्यों है? ये इसलिए होता है कि फीमेल जेनिटेलिया जो है उसकी एनाटमी उसको इन्फेक्शन को प्रोन करती है, क्योंकि फीमेल urethra काफ़ी छोटी होती है। दूसरी बात, multiple frequency, increased frequency of intercourse भी हमको urinary tract infection देता है। नई नई शादी हो तो अक्सर urinary tract infection होता है, जिसे हनीमून सिस्टाइटिस भी बोलते हैं। तो ये bladder इन्फेक्शंस किस वजह से होते हैं? मोस्ट कॉमन कॉज इस इन्फेक्शन का है ई कोलाई, जो हमारा गट बैक्टीरिया है। इससे होने वाले इन्फेक्शन 80 टू 85% होते हैं। बाकी इन्फेक्शंस रेयरली कभी वायरल या अन्य बैक्टीरियल होते हैं, लेकिन हमें पता चलता है जब हम उनका इन्वेस्टिगेशन कराते हैं। इन्वेस्टिगेशन में हम यूरिनरी कल्चर एंड सेंसिटिविटी कराते हैं, जिससे हमें मालूम होता है कि बैक्टीरिया या इन्फेक्टिव एजेंट कौन सा है। साथ ही हमें ये भी मालूम होता है कि कौन सी ड्रग्स की, कौन सी एंटीबायोटिक्स की सेंसिटिविटी या रेजिस्टेंस है आपके अंदर।
एक बार इसकी रिपोर्ट आने तक डॉक्टर्स आपको ट्रीटमेंट तो स्टार्ट करते ही हैं। तो उस ट्रीटमेंट में हम क्या करते हैं, सबसे कॉमन एंटीबायोटिक्स आपको स्टार्ट करते हैं, साथ में अल्कासोल या सिट्राल्का जैसा एजेंट देते हैं जो आपकी यूरिन का पीएच नॉर्मलाइज करता है, जिससे आपकी बर्निंग सेंसेशन कम हो जाए। जब तक कि आपकी सेंसिटिविटी रिपोर्ट्स आती हैं तो मोस्ट कॉमन एंटीबायोटिक जो प्रिस्क्राइब्ड है वो शायद नाइट्रोफ्यूरेंटोइन है, जो आप कृपा करके अपने आप से ना लीजिएगा। हमेशा एंटीबायोटिक्स अपने डॉक्टर के परामर्श के उपरांत ही आप एंटीबायोटिक स्टार्ट कीजिएगा। ट्रीटमेंट बहुत आसान है। UTI जो है अगर टाइम से ट्रीट करें तो पाँच से सात दिन के अंदर एकदम ठीक हो जाता है। इसके अलावा जो जनरल बातें हैं कि इन्हें कैसे बचा जा सकता है, बचने के लिए आपको बहुत पानी पी के रखना है, खूब पानी पीना है, कभी भी डिहाइड्रेटेड स्टेट में ना हो। साथ में पर्सनल हाइजीन, शादीशुदा जोड़े ये ध्यान रखें कि कांटेक्ट होने के बाद इमीडिएटली यूरिन पास कर लें और पर्सनल हाइजीन का ख्याल रखें। इसके अलावा मेरे ख्याल से ये चर्चा यहीं तक, अगली बार नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। धन्यवाद।